फ्रेंड्स, मैंने लिया है डेढ़ कप गेहूं का आटा, चक्की का आटा। उसमें डालेंगे हम एक चौथाई छोटा चम्मच नमक। wheat flour लिया है वन पॉइंट फाइव कप, उसमें डाला एक चौथाई छोटा चम्मच नमक, दो टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे तेल। तेल डालें, नमक और तेल को आटे में अच्छे से मिला लें। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका आटा गूंद लेंगे, जैसे रोटी के लिए आटा गूंदते, पर ज़्यादा नरम मत गूंदिएगा, हल ना ज़्यादा सख्त हो ना ज़्यादा नरम हो, मिडिल कंसिस्टेंसी का आटा होना चाहिए। ये देखिए, अब इसे ढक के रख दें बीस मिनट। एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच नमक और धनिया पाउडर और आमचूर पाउडर, इन सब मसालों को मिक्स कर लिया। सारी रोटियों के इसके चार हिस्से करें, चार पेड़े बनाएं, सारे मसालों को मिक्स कर लिया और मिक्स मसाला मिक्सचर तैयार है। पेड़ा लें एक, उसको सूखे आटे में डिप करें और इसको बड़ा पहले पतला रोटी बेलें, एक बड़ी जिसी किसी भी शेप में बेलें, बड़ी रोटी पतली। तो ये मैंने बेल दी। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे तेल। तो धनिया पाउडर था एक छोटा चम्मच, आमचूर पाउडर था एक छोटा चम्मच, मसालों में बता रही हूँ। इसमें दो टेबल स्पून तेल लगा दिया। अब ये मसाला डालें जो हमने बनाया था, पूरा मसाला डाल के तेल लगा के थोड़ा सा सूखा आटा लगा लें ऊपर। और अब हम इसे इसका पंखा बनाएंगे, जैसे पेपर का पंखा बनाते हैं ना, वैसे इसको फोल्ड करते जाएं पंखे की तरह, जैसे बचपन में पंखे बनाते थे। इसको आगे लेके जाएं और फिर पीछे मोड़ के इसको फोल्ड करें, आगे लेके जाएं। अब थोड़ा सा इस पे oil लगाएं और थोड़ा सा आटा लगाएं, गेहूं का चक्की का आटा है। अब इसको इस तरीके से बीच में उंगली रख के गोल गोल फोल्ड करें और आखिर के पार्ट को बीच में ला के बंद कर दें। तो इस तरीके से इसको थोड़ा चपटा कर लें। अब सूखा आटा डाल के हल्के हाथों से बेलना है। अब हमें ज़ोर से नहीं बेलना, बिल्कुल हल्के हाथों से बेलें और थोड़ा सा मोटा रखें पराठे को, वरना सारी लेयर्स बंद हो जाएंगी। और इसको हल्के हाथों से बेलते जाएं। ये देखें, हल्के हाथों से बेलें। और तो अब हम दोबारा दूसरा paratha बनाते हैं। इसी तरह एक पतली रोटी बेल दें, जब जब सूखा आटा ज़रूरत हो लगा लें। ऊपर से दो टेबल स्पून तेल लगाएं। और अब हम इसमें डालेंगे चीज़, पार्मेजान चीज़ डालेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगाया। अब हम इसके ऊपर पार्मेजान चीज़ लगाएंगे और फिर लगाएंगे मसाला। मसाला लगा लें इसके ऊपर। और अब हम इसका भी पंखा बनाएंगे और जो थोड़ा आगे लेके जाएं, पीछे मोड़ें और इसे दबा दें। थोड़ा सा आगे लेके जाएं, पीछे फोल्ड करें और दबा दें। इसको थोड़ा थोड़ा हाथों से दबाते जाएं ताकि लेयर सेट होती जाए। ऊपर से oil लगाएं और थोड़ा सा फ्लोर लगाएं, आटा लगाएं और फिर इस बीच में उंगली रख के यूं फोल्ड करें और आखिरी हिस्से को बीच में लाके फोल्ड बंद कर दें और थोड़ा चपटा कर लें और फिर से सूखे आटे में इसको, इसके ऊपर डालें थोड़ा सा सूखा आटा और हल्के हाथों से थोड़ा सा मोटा बेलें और इस दफ़ा गोल गोल बेलें। हाँ, देखें मैं हल्के हाथों से बेल रही हूँ, ज़्यादा ज़ोर बिल्कुल नहीं दे रही हूँ। इससे हमारी लेयर्स अच्छे से खुल के आएंगी। तो ये सूखा आटा लगाएं और पतली रोटी बेलें। दूसरा paratha भी मैंने बेल लिया, अब ये तीसरा paratha है, इसे भी पतला बेलें, पतली किसी भी शेप में पतली रोटी पहले बेलें। ऊपर तेल या बटर लगाएं, जो भी आपको सही लगे। तो ये मैंने तेल और बटर दोनों लगा रही हूँ। अब हम इसके ऊपर डालेंगे कसूरी मेथी, सूखे पत्ते, धनिया है तो धनिया डालें, पुदीना डालें। मैं कसूरी मेथी डाल रही हूँ, थोड़ा मसाला डाल रही हूँ। ये मसाला डाल के कसूरी मेथी डाल दी। अब हम इसका पंखा बनाएंगे। तो आगे लेके जाएं, पीछे मोड़ें और इस तरह से दबाते जाएं, प्रेस करते जाएं थोड़ा थोड़ा और फिर यूं करके ऊपर से तेल लगाएं, थोड़ा सूखा आटा लगाएं ताकि लेयर सेट हो जाए सारी आपस में। अब हम इसको यूं करके फोल्ड करेंगे और आखिरी हिस्से को बीच में लाके बंद कर देंगे और चपटा कर लेंगे और इसको भी सूखा आटा लगा के थोड़ा सा मोटा बेलें और आराम आराम से बेलें ताकि सारी लेयर्स, ये देखें, आराम आराम से बेलें और हल्के हाथों से थोड़ा सा मोटा बेलें पराठे को। तो अब तवा बहुत गर्म हो गया था, तवे पे पहले हम सुनहरी रंग आने तक पका लेंगे। और ये देखें लेयर्स, जैसे जैसे ये पकता जाएगा उस तेल लगा लें इसके ऊपर। जब ये थोड़ा पक जाए बाद में ही तेल लगाएं, पहले तेल ना लगाएं। ये देखें लेयर्स, वरना आपका paratha क्रिस्पी नहीं बनेगा। थोड़ा पक जाए उसके बाद ही पराठे पे तेल लगाया करें। तो ये देखें पहले हम पकाते हैं इसको, दोबारा से पहले पकाएं और अब हम इसके ऊपर तेल लगाएंगे। ये पक गया है तो अब हम तेल लगा रहे हैं इसके ऊपर। और मैं आपको इसकी लेयर्स दिखाती हूँ कि कितना layered paratha बना है। हर एक लेयर खुली खुली सी बनी है। अब ये तीसरा paratha, मेथी वाला paratha, ये देखें लेयर्स इसकी कितनी ज़बरदस्त लेयर्स बनी है पराठों की। ये देखें ये तीसरा paratha, ऐसे भी हम सुनहरी रंग आने तक पका लेंगे। और इसकी लेयर्स देखें आप, lachha paratha हमारा बड़ा ज़बरदस्त बना है। चीज़ paratha, कसूरी मेथा paratha, masala paratha, जो भी आपको इजी लगे आप वो बनाएं। तीनों ही टेस्टी हैं खाने में। दही के साथ सर्व करें, इसके साथ और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। Thank you for watching, please like.